आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। देखिए, इस सीरीज में हम देखेंगे कि जो शिक्षण योजना है, कक्षा एक से लेके आठ तक की जो शिक्षण योजनाएँ हैं, कम से कम मैं आपको दस शिक्षण योजना प्रत्येक विषय की प्रोवाइड कराऊंगा। तो उसी सीरीज में हम कक्षा दो की कलरव की बया हमारी चिड़िया रानी पाठ की शिक्षण योजना इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूँ। ऊपर आप शिक्षण योजना डाल देंगे, जो भी नंबर की आपकी शिक्षण योजना होगी। उसके बाद में आपको ये दिनांक डालना है, जिस दिनांक को भी आप बना रहे हैं, कक्षा दो विषय हिंदी कलरव पाठ की संख्या तीन, समय पैंतीस से चालीस मिनट, लर्निंग आउटकम या अपेक्षित अधिगम। बच्चे परिवेशीय पक्षियों की पूर्व की जानकारियों में वृद्धि करते हैं एवं बया हमारी चिड़िया रानी द्वारा कर्मशीलता के प्रधान तत्व को गहराई से समझते हैं। ये लर्निंग आउटकम होगा इसका। प्रकरण क्या है? बया हमारी चिड़िया रानी। सीखने सिखाने की सामग्री, जानवरों, पास पड़ोस में पाए जाने वाले पक्षियों व वाहन के चित्र बने कार्ड व पाठ से संबंधित चित्र। अब देखिए क्या गतिविधि है। शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षक बच्चों से निम्न प्रश्नों द्वारा चर्चा शुरू करेंगे। देखिए, बच्चों से जब आप चर्चा शुरू करें तो उनकी स्थानीय भाषा में शुरू करें और स्थानीय भाषा से उनको मानक भाषा पर लेकर आएं। ये भी नहीं कि बस स्थानीय भाषा में ही आप बात करते रहें और मानक भाषा बिल्कुल वही न बोलें। बच्चों, आपके आसपास कौन से पक्षी दिखते हैं? बच्चे उसका कुछ आंसर देंगे। बच्चों, उन पक्षियों में कितनों के नाम आपको पता है? बच्चों की सहभागिता तथा प्रतिक्रिया देखकर ही आपको आगे बढ़ना है। बच्चों, वह किन रंगों के हैं? बच्चों, वह पक्षी आपके घर में किन जगहों पर बैठते हैं? शिक्षक पास पड़ोस में पाए जाने वाले चार चार पशुओं, पक्षियों तथा वाहनों के चित्र सहित अव्यवस्थित क्रम में नाम लिखें। कार्ड शीट बच्चों को देंगे तथा पहचान कर रेखा खींचकर मिलान करने के लिए कहेंगे। तो क्या है, देखिए इसका उद्देश्य क्या है। जानवर उन्होंने देखे होते हैं तो जानवरों में और पक्षियों में वो डिफरेंस कर पाएंगे कि पक्षी कौन से होते हैं, जानवर कौन से होते हैं। और हम ट्रांसपोर्ट के साधन इसलिए दिखा रहे हैं उनको कि देखिए पक्षी कैसे चलते हैं, ट्रांसपोर्ट में व्हील होते हैं, ट्रांसपोर्ट कैसे चलते हैं, और जानवर कैसे चलते हैं, फिर आप उनको बताएँगे कि देखिए जानवर चलते हैं, पक्षी उड़ते हैं। फिर उनमें डिफरेंस भी बता पाएँगे आप कि जानवरों में, पक्षियों में और जो ट्रांसपोर्ट है हम हमारे, उनमें क्या डिफरेंस है। अब शिक्षण के दौरान शिक्षक बच्चों को प्रोत्साहित करते हुए बया हमारी चिड़िया रानी कविता को शब्द सह श्यामपट पर लिखेंगे, या श्यामपट पर नहीं लिखना चाहें तो उसको उच्चारण करेंगे, पढ़ेंगे। वैसे श्यामपट पर लिख देंगे तो ज़्यादा बेटर रहता है, बच्चे भी उसको लिख लेते हैं तो एटलीस्ट एक तो सुलेख हो जाता है उनका, उनको आसानी रहती है जब आप लाइन वाइज लाइन पढ़ेंगे, या अगर आपके पास में प्रोजेक्टर है या बुक को आप ब्लैक बोर्ड पे दिखा के बच्चों को लाइन वाइज लाइन पढ़ेंगे तो उनसे उनका लय, ताल और शुद्धता बढ़ेगी। शिक्षक द्वारा पाठ से संबंधित चित्रों वाले चार्ट दिखाकर कविता की पंक्तियों का अर्थ एवं भाव स्पष्ट किया जाएगा तथा निम्न प्रश्न पूछे जाएँगे। चिड़िया किससे महल बनाती है? या ये पूछेंगे चिड़िया किससे घर बनाती है, उस घर को क्या कहते हैं? चिड़िया दाने कहाँ से लाती है? चिड़िया नदियों से क्या लाती है? कविता में किसको दूर न जाने देने की बात हो रही है? हम मीठा और ठंडा पानी कहाँ भर देंगे? चिड़िया ऊँची डाली पर क्या लटकाती है? इसमें अवलोकन के तरीके क्या हैं? सहभागिता और प्रतिक्रिया देखकर। देखिए ये चिड़िया का घोंसला है, ये चिड़िया के घोंसले से पूछेंगे, देखिए ये घर है, जैसे हम लोग घर में रहते हैं, चिड़िया कैसे घोंसले में रहती है, कैसे क्यों रहती है चिड़िया, इस घोंसले में क्या क्या रीज़न है उसका, क्यों रहती है, हम घर में क्यों रहते हैं, विभिन्न प्रकार के घर होते हैं। इस तरीके से हम उनको और भी चीज़ें बता पाएँगे। अब शिक्षक छात्रों को कविता की रचयिता महादेवी वर्मा के बारे में बताएँगे तथा कविता का सस्वर वाचन कराकर सुनिश्चित कर लेंगे कि उन्हें कविता का अर्थ भाव समझ आ गया है। अब शिक्षण के बाद में क्या करना है, शिक्षक बच्चों से निम्न प्रश्न पूछेगा, पाले जाने वाले पक्षियों के नाम बताइए। अब वो कहेंगे पाले जाने का मतलब क्या होता है, तो इसीलिए आपको देखिए जानवर दिखाए थे तो जानवर भी पाले जाते हैं, मतलब जो हमारे घर में रहते हैं उनको कहते हैं पाले जाने वाले, मतलब पालतू, पालतू पक्षियों के नाम। बच्चे कुछ तोता बताएँगे जो भी पालते हैं, कुछ और चिड़ियाँ पाली होंगी। न पाले जाने वाले पक्षियों के नाम बताइए जिनको हम पालते नहीं हैं। गर्मी में पक्षियों की सुरक्षा के लिए हमें क्या ध्यान रखना चाहिए। शिक्षक छात्रों को सही विकल्प चुनने तथा खाली स्थान भरने के लिए कार्ड शीट देंगे या जो वर्कबुक है उसमें देंगे।
इसका समय है पाँच मिनट। प्रतिक्रिया और सहभागिता देखकर अवलोकन किया जाएगा। सही का निशान लगाएँ, चिड़िया दाना कहाँ से लाती है? खेतों से, घरों से, दुकान से, नदी से। तो उसमें सही बच्चे बताएँगे। उक्त प्रश्नों में जिन बच्चों को कठिनाई होगी, शिक्षक उनकी सहायता भी करेंगे। खाली स्थान भरने के लिए बया हमारी क्या भरा जाएगा यहाँ पे? डैश रानी। प्रदत्त कार्य और गृह कार्य। शिक्षक छात्रों को अभ्यास प्रश्न दो को कार्य पुस्तिका में करके लाने को कहेंगे। कविता लिखकर याद करो। शिक्षक की आगामी योजना। कक्षा में आकलन व फीडबैक के दौरान आ रही कठिनाइयों को ध्यान में रखकर कार्य योजना बनाना तथा उनका क्रियान्वयन किया जाना और जो कठिन शब्द आए हैं उनको बच्चों को बार बार पढ़वाना। अभ्यास कार्य पूर्ण करने हेतु व्याकरण संबंधी कार्य योजना बनाना और उनका क्रियान्वयन करना। और जो मात्राएँ वगैरह हैं, जो बच्चों को कठिनाई लग रही है तो बच्चों को पढ़ते टाइम पे उनको बोलिए कि पेंसिल से, पेंसिल यूज़ करते हैं बच्चे तो पेंसिल से अंडरलाइन कर दें और उन शब्दों को बार बार पढ़ें। तो ये आपका शिक्षण योजना हो गई है, इसको आपको लिख लेना है, इसी तरीके से लिखना है। यह फॉर्मेट है इसका। आपने अगर बीएड में लिखा हो तो उसका अलग फॉर्मेट होता है, लेकिन यहाँ पर शिक्षण योजना का यही फॉर्मेट है, ये विभाग द्वारा प्रदत्त किया गया है, तो इसी तरीके से आपको बनाना है। जल्द मिलते हैं अगली शिक्षण योजना में। धन्यवाद।